Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So अब हम देखते हैं some common disease and their causative agents कि कौन सी ऐसी डिजीज़ है और क्या क्या उनके क्या है कॉजेटिव एजेंट्स हैं। हम इसमें डिजीज़, उनके पैथोजन जिसकी वजह से वो हो सकती है, उनके वेक्टर या फिर हम कह सकते हैं उनके कैरियर जो होते हैं, उनका इंक्यूबेशन पीरियड, मतलब जब वो डिजीज़ का एक्सपोजर होता है, मतलब जब हम वेक्टर से या फिर पैथोजन से जब हम हमारे अंदर वो एंटर हो जाता है और उसके बाद हमें जो फर्स्ट सिम्टम आएगा उसके बीच तक का जो टाइम होता है वो, और उसके सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं ये हम इसमें देखेंगे। सबसे पहला होता है मलेरिया। मलेरिया जो है वो होता है हमें प्लाज्मोडियम वाइवेक्स की वजह से, जिसके कैरियर होते हैं फीमेल एनाफ्लीज यानी कि मॉस्किटोज, और इनका कोई इंक्यूबेशन पीरियड नहीं होता। और इसके सिम्टम्स होते हैं, हमें होता है फीवर, नोजिया और sweating. Now next is amoebiasis. ये होता है हमें एंटोमोइबा हाइपोटी की वजह से, इसका जो कंटामिनेटेड, कंटामिनेटेड जो फूड होता है ये उसकी वजह से हमें होता है। और इसमें क्या होता है, हमें एब्डोमिनल पेन होता है और डायरिया होता है। नाउ अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस, ये होता है हमें ट्राइपनोसोमो की वजह से, टेसे फ्लाई जो है इसके कैरियर्स होते हैं और इसके सिम्टम्स होते हैं एनामी, anaemia, patients will feel lazy, lazy feel होएगा और वो सो नहीं पाएगा। उसके बाद आता है कालाजार। कालाजार हमें होता है लिशमेनिया डेनुओली की वजह से, इसके कैरियर्स होते हैं अर्थोपोडा। उसके बाद इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है थ्री से सिक्स मंथ तक, और इसमें क्या होता है, हमें हाई फीवर होता है, हमारी स्किन जो है वो डार्क होना शुरू हो जाती है, हमारा स्प्लीन जो है वो बड़ा हो जाता है, उसका साइज़ बढ़ने लग जाता है और क्या होता है एनीमिया हो जाता है। उसके बाद आता है क्लोरा। क्लोरा क्या हमें विब्रो क्लोरा की वजह से होता है, कंटामिनेटेड फूड इसका जो है, अ, वो है जो कैरियर है। उसके बाद दो से तीन दिन इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है और इसमें vomiting, dehydration, muscular cramp, muscles में क्रैम्प आना यानी कि, उसके बाद फ्रीक्वेंट स्टूल पासिंग यानी कि डायरिया, और उसमें ब्लड भी हो सकता है। डायरिया हमें ई कोली की वजह से होता है, कंटामिनेटेड फूड और वाटर इसके कैरियर्स हैं। इसके बाद क्या आता है, फ्रीक्वेंट स्टूल आता है जिसमें कि ब्लड आता है और क्या होता है डिहाइड्रेशन। टाइफाइड, टाइफाइड हमें पता है हमें, अ, सैल्मोनेला टाइफाई की वजह से होता है। इसमें ये हमें एंटीबैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, ये एक से तीन वीक इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। वोमिटिंग, फीवर, जॉइंट पेन, ये सारे इसके सिम्टम्स हैं। निमोनिया, निमोनिया हमें निमोनिया कोकस की वजह से होता है, ये डायरेक्ट कॉन्टैक्ट की वजह से होता है। इसका इंक्यूबेशन पीरियड एक से तीन दिन का है, इसमें कफ, फीवर, पेन हो सकता है। ट्यूबरक्लोसिस, ये हमें ट्यूबरक्लो ट्यूबर बेसिलिस की वजह से होता है, जिसमें कि डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से होता है। तीन से छः वीक इसका इंक्यूबेशन पीरियड है। पेन होता है चेस्ट में, कांस्टेंट कफ रहती है। उसके बाद एक्ने, ये होता है स्टेफिलोकोकल की वजह से। इसमें क्या होता है, अनहाइजीनिक कंडीशन होती है, पिंपल्स वगैरह हमारे फेस पे दिखने शुरू हो जाते हैं। कॉमन कोल्ड जो है वो हमें राहिनो वायरस की वजह से होता है, डायरेक्ट कांटेक्ट होता है इसमें भी। इसका भी इंक्यूबेशन पीरियड तीन से सात दिन है। इसमें क्या होता है, इसके सिम्टम्स होते हैं कफ, फीवर और रनिंग नोज़। उसके बाद आता है मिसलीज। मिसलीज एक वायरस की वजह से होता है, डायरेक्ट कांटेक्ट में इंक्यूबेशन पीरियड होता है इसका टेन टू फोर्टीन डेज़ और हमारी बॉडी पे बहुत सारे रैशेज जो है हमें दिखते हैं। चिकन पॉक्स ये होता है वर्सिला जोस्टर की वजह से, डायरेक्ट कांटेक्ट की वजह से। चौदह से बारह दिन इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। Fever, rashes, body pain etcetera ये सारे इसके सिम्टम्स हैं। पोलियो और स्मॉल पॉक्स। स्मॉल पॉक्स जो है वायरस की वजह से होता है और इसका डायरेक्ट कांटेक्ट होता है, दस दिन इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। फीवर, रैशेज और बॉडी पेन सेम इसके सिम्टम्स होते हैं। पोलियो एक एंटीरियो वायरस की वजह से होता है, सात से चौदह दिन इसका इंक्यूबेशन पीरियड है और ये पैरालिसिस ऑफ मस, स्केलेटल मसल इसके क्या है सिम्टम्स हैं। रेबीज़ जो है ये वायरस की वजह से होता है। मोस्टली ये जो डॉग के सलाइवा की में जो है प्रेजेंट होता है और और भी कुछ ऐसे वायरस होते हैं जो इसको कैरी करते हैं। दस दिन से एक साल तक इसका जो है इंक्यूबेशन पीरियड होता है और इसमें क्या होता है, फटीगनेस बहुत होती है और हाइड्रोफोबिया, पानी से डर जो है वो लगता है। एड्स, एच आई वी इसका वायरस है और इसमें क्या होता है, ये सेक्सुअली जो है ट्रांसमिट होता है या फिर ब्लड ट्रांसमिशन हो सकता है, ब्लड की वजह से हो सकता है और एक मदर से फीटस तक आ सकता है या फिर किसी भी इन्फेक्टेड नीडल या ब्लेड के कांटेक्ट में जब हम आते हैं जब होता है। ये इसका इंक्यूबेशन पीरियड छः महीने से दस साल तक है और इसके सिम्टम्स हैं फीवर, हेडेक, हमारे इम्यून सिस्टम बहुत वीक हो जाता है और बॉडी वेट कम होने लग जाता है। सार्स, ये सार्स वायरस की वजह से होता है, डायरेक्ट कांटेक्ट होता है इसमें। दस दिन इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। इसमें हाई फीवर होता है, कन्फ्यूजन होती है और डायरिया की प्रॉब्लम होती है। डेंगू जो है वो हमें एर्बो वायरस की वजह से होता है। एडीज़ मॉस्किटो इसके कैरियर्स होते हैं। तीन से आठ दिन इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। जॉइंट पेन और फीवर जो है इसके सिम्टम्स हैं। ब्रेन फीवर क्या होता है, ये किसी वायरस की वजह से होता है और इसके सिम्टम्स हैं नोज से ब्लीडिंग आना या फिर माउथ से ब्लीडिंग आना एक्सेट्रा।